Hey guys, welcome back to my channel दोस्तो फायर बोल्ट की एक और कोलिंग स्मार्ट वोच आ चुके है जिसका नाम में फायर बोल्ट इन्वेंसिबल लेकिन दोस्तो इसमें कोलिंग के साथ साथ आप लोगों को देखने को मिलने वाला है पंद्रा सू से भी ज़्यादा गाने सेव करके रखने का ओप्सन वही इससे आप लोग अपने एरबट्स को भी कनेक्ट कर सकते हो calculator का option आप को इसमें मिलेगा वहीं blood press and monitor का उप्सन भी आप लोगों को इसमें मिलने वाला है तो आज की इस वीडियो में आप लोगों बताऊंगा इसके complete features, display के बारे में किसमें display आप लोगों कैसे मिलने वाली आणि कि इसके बारे में complete information आज की इस वीडियो में आप लोगों को देने वाला हूँ और साथ ही आप लोगों को पता भी चल जाएगा कि आप लोगों के स्मार्ट वोच लेनी चाहिए या फिर नहीं तो चलिए वीडियो का फी जद इंट्रस्टिंग होने वाली है मेरी आप लोगों से बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अब लोग में साथ वीडियो में लाश्ट तक बने रहाना सु वीडियो शूर करने से पहले तो दोस्तों यह आ गए हम एमाजोन की ओफीशियल वेबसाइट पर और यहां पर हम देखेंगे कि इस स्मार्ट वोच में आप लोगों कौन कौन से स्पेसिफिक इस बार फायर बोल्ट ने हमें प्रोवाइड कराए हैं तो चलिए वीडियो काफी ज़्यादा इंडिस्टिंग होने वाली हैं दोस्तों सबसे पहले तो हम चलते हैं इस स्मार्ट वोच के डिजाइन और डिस्प्ले पर सर्कुलर डायल सेप में आप लोगों को यह 74 pixels के साथ में दोस्तों इतने अच्छे pixels होने की वज़े से इस स्मार्ट वोच में जो आप लोगों कलर्स वो काफी अच्छे मिल जाएंगे वही brightness बिसमें आप लोग काफी अच्छी मिलेगी और दोस्तों इस स्मार्ट वोच की सबसे बड़ी खास बात है वहीं माईक और speaker का होना जिससे कि आप लोग इससे calling कर सकते हो Calling वाली एक smart watch होगे जिसमें आप 200 से ज़्यादा अपने contacts को save करके रख सकते हो Quick dial pad का option आप लोगों को इसमें मिलेगा और वहीं आप लोगों को इसमें 8GB की internal storage मिलेगी जिससे कि आप लोग इस smart watch में 1500 से ज़्यादा गाने save करके रख सकते हो और इसी के साथ साथ आप लोग इस smart watch से अपने earbuds को भी connect कर सकते हो चाहे वो कोई सी भी company के क्यों ना हो किसी भी company के earbuds आप लोग इससे connect करके अपने गाने सुन सकते हो ये feature अभी तक smart watch में मिलता तो है लेकिन काफी सारी companies बस अपने ही companies के जो earbuds है उनको अपनी watch से connect होने देती है लेकिन इसके साथ ऐसा नहीं होगा वही दोस्तो 100 plus watch faces आप लोगों के इस smart watch में मिल जाएंगे वही आप लोग अपने image को भी as a watch face यूज़ कर सकते हो 100 plus watch faces के साथ 100 plus sports mode आप लोगों के इस smart watch में मिलने वाले हैं अगर fitness trackers की हम बात करें तो heart rate monitor जैसा की हरी smart watches में आप लोगों को मिलता है इसमें भी मिलेगा SPO2 monitor भी आप लोगों को इसमें देखने को मिलने वाला है वही sleep tracking option आप लोगों को इसमें मिलेगा breath mode आप लोगों को इसमें देखने को मिलने वाला है blood pressure monitor भी आप लोगों को इसमें मिलेगा और अगर बात की जाए design की तो design तो आप लोग इस smart watch का देखी सकते हो किस टाइप का है वही always on display का support भी आप लोगों को इस smart watch में मिलने वाला है अगर battery की बात करें तो company claim कर रही है कि एक बात charge करने पर normal use पर 7 दिन तक चलेगी जैसे की camera control इसके साथ alarm और सबसे important calculator जो की अभी तक smart watches में आप लोगों को नहीं मिलता देखने में चाहें वो कितनी भी महंगी smart watches की नहीं हो 10,000 रुपे तक की उनमें आप लोगो calculator नहीं मिलता लेकिन इसमें मिलेगा music को आप लोग control कर सकते हो weather की update आप लोग जान सकते हो sport watch का feature मिलेगा IP67 की water resistance rating मिलने वाली है तो दोस्तों यह जो smart watch है यह overall package है smart watch का क्योंकि इसमें calling का feature मिल रहा है आप इसमें गानों को भी store करके रख सकते हो जो कि आप लोगों को अभी तक सायद ही बहुत ही कम smart watches में देखने को मिलता है अगर देखने को मिलता भी है तो वो 20-20,000 रुपे की smart watches है जैसे की oppo और samsung लेकिन इसमें आप लोगों को वो सब चीजे मिल रही है तो दोस्तों अगर बात की जाएं इस smart watch के price की तो इस smart watch का जो price है इन features के साथ में लगबग 5-6,000 रुपे के बीच में रहने वाला है क्योंकि firebolt जानी जाती है अपनी budget prices में smart watches launch करने के नाम से आज की इस वीडियो बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन